हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका टारगेट विद चंद्रा में। और पिछले वीडियो में हम लोगों ने बात की थी होम रूल लीग आंदोलन की, और होम रूल आंदोलन किन किन व्यक्तियों के द्वारा चलाया गया उनकी भी हमने बात की थी, डिटेल से हमने चर्चा की थी। आज हम लोग बात करने वाले हैं रौलेट एक्ट 1919 के बारे में। ये कानून क्या है और ये कानून क्यों बना, इसका उद्देश्य क्या था तथा इसका विरोध क्यों किया गया, इन सभी बातों को हम आज समझेंगे और डिटेल से जानेंगे। तो दोस्तों बने रहिएगा इस पूरे वीडियो पे। वैसे भी ज़्यादा लंबे वीडियो मैं बनाता नहीं हूँ, छोटे-छोटे वीडियो होते हैं और छोटे-छोटे टॉपिक जो हैं आपको पढ़ने में आसानी भी होगी और समझ में भी चीज़ें आएंगी आसानी से। तो इस वीडियो को पूरा आप शुरू से लास्ट तक देखेंगे तो चीज़ें आपको एकदम समझ में आ जाएंगी। और उसके पहले हम लोग ये तो बात करेंगे ही, लेकिन उसके पहले थोड़ा सा ये सामान्य सी जानकारी, जनहित में जानकारी कि इस समय कोरोना जो है वो महामारी का रूप धारण किया हुआ है और सब जगह फैला हुआ है, यहाँ तक कि स्कूल कॉलेज और जो आपके मॉल बाज़ार सारे सब कुछ बंद हैं। और तो आप एहतियात बरतिए, अपने घर पे रहिए, घर के बाहर मत घूमिए, हाथ को बराबर धोते रहिए। साथ साथ में ये अफवाहें भी फैलाई जाती हैं कि छूने से हो जाएगा, छूने से हो जाएगा, तो छूने से हो जाएगा पर इस तरीके से नहीं होगा जितना अफवाहें लोग फैलाते हैं। तो उन अफवाहों से बचिए। ये अगर आपको किसी संक्रमित व्यक्ति ने, कोरोना वायरस संक्रमित व्यक्ति ने अगर छुआ है तो सिर्फ छूने से नहीं हो जाएगा। उस व्यक्ति ने जिसने छुआ है, अगर उसने, अगर वो है और उसने छींका है और हाथ अपने मुंह में लगाया है, वो हाथ अगर कहीं पर टच करता है और फिर अगर वहीं वो उस, उस जगह पर अगर आपका हाथ पहुंचता है तब आप संक्रमित होंगे। लेकिन अगर आपका हाथ अगर आपके मुंह, नाक और आँख में नहीं टच होता है तो वायरस आपको संक्रमित नहीं कर पाएगा और 24 घंटे के अंदर ये अपने आप ख़त्म भी हो जाता है। तो ज़्यादा हैरान परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, लेकिन बचाव ही सुरक्षा है, तो सारे लोग बचाव करें, मास्क पहनें और साथ-साथ में, अ, सफाई पर ध्यान दें और सभी लोग खुश रहें, स्वस्थ रहें और अफवाहों से बचें। तो ये थोड़ी सी सामान्य सी जानकारी थी। इसके अलावा जो हम लोग बात करने वाले हैं रौलेट एक्ट 1919, 1919 ईस्वी की, तो इसके पहले थोड़ा सा बैकग्राउंड में अगर बात करें तो आपको डेट याद होगी महात्मा गांधी के बारे में। जब महात्मा गांधी के बारे में कहा जाता है कि 1915 ईस्वी में इनका भारत में आगमन होता है, उसके बाद 1917 ईस्वी में इन्होंने पहला सत्याग्रह किया जिसको चंपारण सत्याग्रह के नाम से जाना जाता है। 1918 ईस्वी में इन्होंने खेड़ा सत्याग्रह किया, अहमदाबाद मजदूर मिल आंदोलन भी इन्होंने किया। अब जो आगे बात आती है वो 1919 की रौलेट एक्ट कानून की आती है। दोस्तों इसके पहले एक चीज़ और जान लेना जरूरी है कि इसके तीन साल पहले अर्थात 1916 ईस्वी में लखनऊ समझौता हुआ था। कल हमने इसकी बात भी की थी, इसके पहले वाले वीडियो में हम लोगों ने बात भी की थी और इसमें आपने जाना था कि गरम दल नरम दल जो कि, अ, कांग्रेस से ही विभाजित हुए थे, ये दोनों एक साथ हो जाते हैं 1916 ईस्वी में। कांग्रेस का जो अधिवेशन हुआ था 1916 में, अ, आपका लखनऊ में, वहीं पर ये समझौता भी हुआ था। साथ साथ में कांग्रेस के साथ में मुस्लिम लीग भी जुड़ जाती है। तो अंग्रेज़ों को अब थोड़ा सा परेशानी होना लाजमी था क्योंकि सारे लोग इकट्ठा हो चुके थे और सुशासन की मांग के लिए सारे लोग आंदोलनरत थे।
तो ये जो रौलेट एक्ट है, ये ये जो है, इसके लिए ये इसका सबसे पहले बात करेंगे उद्देश्य क्या था। अगर उद्देश्य की बात करें तो सबसे पहले बात करते हैं इस, इसकी समिति जो बनी, इस रौलेट एक्ट के लिए जो समिति बनी वो आपका 1917 ईस्वी में बनी। 1917 ईस्वी में समिति बनती है और जिसका नाम रहता है सेडिशन समिति। क्या नाम रहता है? सेडिशन समिति। ये सेडिशन समिति बनती है और इसी की अनुशंसा पर ही ये रौलेट एक्ट कानून बनता है। सेडिशन समिति, देखिए सेडिशन का दोस्तों अगर अर्थ निकालेंगे, हिंदी में अंग्रेजी का शब्द है ये, तो इसका अर्थ होता है राजद्रोह। क्या इसका अर्थ होता है? राजद्रोह इसका अर्थ होता है। तो सेडिशन समिति बनी थी और इसका उद्देश्य क्या था? इसका उद्देश्य था, इसका उद्देश्य था जो आपके क्रांतिकारी आंदोलन हैं, क्रांतिकारी आंदोलन की जांच करना, की जांच करना। मतलब क्रांतिकारी जो क्रांति आंदोलन कर रहे हैं, क्रांति कर रहे हैं, उससे कितना नुकसान हो रहा है और ये क्रांतियां ना होने पाएँ, अर्थात हिंसा ना हो, दंगा फसाद ना हो और आसानी से अपना ही सरकार चलाते रहें। लेकिन अब जो क्रांतिकारी हैं, जिनको आज़ादी चाहिए, स्वशासन चाहिए, वो तो क्रांति करेंगे ही, आप कुछ भी कर लीजिए। उद्देश्य था क्रांतिकारी आंदोलनों की जांच करना। और सेडिशन समिति के अगर अध्यक्ष की बात करें तो सेडिशन समिति के अध्यक्ष थे ये आपके ब्रिटेन के, ब्रिटेन के एक न्यायाधीश थे, ब्रिटेन के न्यायाधीश sir, sir Sidney Rowlatt, sir Sidney Rowlatt. तो सर सिडनी रॉलेट की अध्यक्षता में एक समिति बनाई जाती है जिसका नाम रहता है सेडिशन समिति या राजद्रोह समिति, जो कि 1917 में बनती है। और फिर इसकी, ये इसकी एक रिपोर्ट आती है। इसकी रिपोर्ट दोस्तों आती है सेडिशन समिति की, वो आती है पंद्रह अप्रैल, पंद्रह अप्रैल 1918 ईस्वी में। 15 अप्रैल 1918 ईस्वी में ये रिपोर्ट सौंपती है सेडिशन समिति सरकार को। और इस, ये फिर इसकी अनुशंसा पर जो कानून बनता है उस कानून का नाम रहता है, ये जो कानून बनता है उस कानून का नाम रहता है आतंकवादी, आतंकवादी अपराध अधिनियम 1919, आतंकवादी अपराध अधिनियम 1919, जिसको अंग्रेजी में बात करें तो the anarchical Revolutionary crime revolutionary crime act 1919, ये इसका अंग्रेजी में नाम रहता है। तो जो सेडिशन समिति की सिफारिश पर आतंकवादी अपराध अधिनियम बना, और ये सेडिशन समिति की अध्यक्ष जो थे, कई सदस्य इसमें हालांकि शामिल थे, इसके अध्यक्ष थे ब्रिटेन के न्यायाधीश सर सिडनी रॉलेट, और इसका उद्देश्य था क्रांतिकारी आंदोलनों की जांच करना। इसका देखिए नाम आतंकवादी अपराध अधिनियम 1919 था जब ये पारित होता है। हाँ, बीच में यहाँ पर एक डेट और आएगी, बीच में ये क्या होता है कि पारित भी हो जाता है, और पारित दोस्तों कब होता है ये 18 मार्च 1919 ईस्वी को। तो इसकी पारित होने की जो डेट है वो 18 मार्च 1919 ईस्वी है, है ना। और 15 अप्रैल 1918 को इसकी रिपोर्ट सौंपती सौंपती है यह समिति सरकार को, और ये पारित हो जाता है 18 मार्च 1919 को। हालांकि बहुत विरोध हुआ, लेकिन विरोध के बावजूद भी इसको पारित कर दिया जाता है और ये कानून बन जाता है आतंकवादी अपराध अधिनियम, जिसको हम भारतीयों ने क्या नाम दिया, काला कानून नाम दिया। हम भारतीयों ने इसको बोला ये काला कानून है, ये भारतीयों के खिलाफ है, काला कानून है, और इसको नाम दिया जाता है बिना बिना अपील, बिना वकील तथा बिना दलील का कानून, बिना दलील का कानून। अर्थात ना तो आप ना तो आप इसको काला कानून बोला जाता है। इसमें इसका देखिए, इसको विरोध क्या किया गया और कैसा कानून था, बिना अपील का कोई अपील नहीं कर सकते हैं, बिना वकील का कोई अपना वकील भी नहीं लगा सकते हैं, और बिना दलील का आप जब वकील नहीं करेंगे तो अपनी आप कोई दलील भी नहीं दे सकते हैं। इस तरीके का ये कानून था। दोस्तों इसका ये कार्य कैसे करता था, इसका मुख्य कार्य क्या था, इसको क्यों ऐसा कहा गया, तो इसका जो कार्य था वो कार्य ये था कि शंका के आधार पर, शंका के आधार पर गिरफ्तारी, शंका के आधार पर गिरफ्तारी और जमानत भी नहीं। शंका के आधार पर लोग गिरफ्तार कर लेते थे और जमानत भी नहीं होती थी इस कानून के तहत। तो काफ़ी इसका विरोध होता है इस रौलेट एक्ट कानून का। तो रौलेट एक्ट नाम क्यों पड़ा? चूंकि सर सिडनी रॉलेट इस अध्यक्षता में जो समिति बनी थी सेडिशन समिति, इस सेडिशन समिति की सिफारिश पर एक कानून बनता है और एक रिपोर्ट सेडिशन समिति बनती है और ये एक कानून बनाती है और एक पहले तो रिपोर्ट बनती है 15 अप्रैल 1918 को, और इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग, इस समिति के अकॉर्डिंग जो सिफारिशें की जाती हैं उसके तहत एक कानून बनता है आतंकवादी अपराध अधिनियम 1919, the anarchical revolutionary crime act 1919 ये बनता है। और इसका कार्य क्या था? शंका के आधार पर गिरफ्तार कर लेना। अर्थात ये एक तरफ तो देखिए यहाँ पर एक चीज़ और छूट रही है, यहाँ पर जो आपका प्रथम विश्व युद्ध हुआ था 1914 से 1918 तक चलता है, तो उस समय क्या था कि मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार, मॉन्टेग्यू मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार, ये भी आपके इसी समय लाए जाते हैं। मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार अधिनियम जो है वो भी आपका 1919 में ही बनता है। तो एक तरफ अधिनियम बना करके भारतीयों को राजनीतिक अधिकार देना चाहते हैं और दूसरी तरफ ये जो क्रांतिकारी आंदोलन हो रहे हैं इन क्रांतिकारियों का दमन कर रहे हैं, दबा रहे हैं। तो दोहरा चरित्र यहाँ पर अंग्रेजों का देखने को मिलता है। दोस्तों मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड अधिनियम क्या है उसको भी हम पढ़ेंगे, आपको डिटेल से बताएंगे। मॉन्टेग्यू क्या था, भारत सचिव था, और चेम्सफोर्ड जो था वो क्या था, आपका वायसराय था। एग्जाम में दोस्तों एक चीज़ और पूछी जा सकती है कि जिस समय रौलेट एक्ट कानून बना या पारित हुआ उस समय भारत का वायसराय कौन था? तो दोस्तों इस समय वायसराय कौन था आप जान चुके होंगे, वायसराय था लॉर्ड चेम्सफोर्ड। लॉर्ड चेम्सफोर्ड ये दोस्तों 1916 से 1921 ईस्वी तक रहता है लॉर्ड चेम्सफोर्ड। तो इसके बारे में हम अलग से बात करेंगे लॉर्ड चेम्सफोर्ड के बारे में, लेकिन अभी आप यहाँ पर जान सकते हैं कि रौलेट एक्ट कानून जब पारित हुआ तो इसी के समय में पारित हुआ, लॉर्ड चेम्सफोर्ड के समय में, और सेडिशन समिति की सिफारिश पर यह बना था। काफ़ी इसका घनघोर विरोध हुआ, जगह जगह पर विरोध हुआ और दोस्तों कई जो प्रमुख नेता थे उनको गिरफ्तार भी किया जाता है। तो आप अगर इसको नोट करना चाहें तो नोट कर लें, वरना मैं मिटा करके इसके आगे फिर चीज़ों को लिखता हूं। तो आपको यहाँ मैं आपको समय देता हूं एक मिनट का, आप इसको नोट कर सकते हैं। आप देखिए आगे हम लोग बात करेंगे इसका विरोध किस तरीके से होता है। ये विरोध पहले भी हो रहा था इसका काफ़ी, लेकिन फिर भी ये पारित करते हैं, लेकिन इसके बाद भी इसका विरोध लगातार जारी रहता है। इसका विरोध गांधी जी ने किया, और गांधी जी ने गांधी जी ने 6 अप्रैल 6 अप्रैल 1919 ईस्वी को रौलेट सत्याग्रह चलाया। रौलेट सत्याग्रह, ये दोस्तों इंपॉर्टेंट हो सकता है आपके लिए। 6 अप्रैल 1919 को रौलेट सत्याग्रह जो है वो आपका महात्मा गांधी जी के द्वारा चलाया गया। और ये सत्याग्रह जो है आपका अहमदाबाद, गुजरात, जालंधर और दिल्ली, हर जगह ये फैल गया था। काफ़ी विस्तार इसने ले लिया था। सर्वत्र सत्याग्रह अगर की बात, अगर सर्वत्र सत्याग्रह की बात की जाती है तो गांधी जी का ये सत्याग्रह था। वैसे जो सत्याग्रह थे वो एक जगह पर कहीं पर होते थे, लेकिन रौलेट सत्याग्रह जो था इस, ये विस्तृत था। पूरे जो आपका पश्चिम वाला एरिया है वहाँ पर पूरी तरीके से ये फैल चुका था। और पंजाब की स्थिति उससे भी ज़्यादा बुरी हो गई थी। पंजाब की स्थिति की बात करेंगे तो वहाँ भीड़ के ऊपर, वैसे भी जनरल डायर वहाँ का उप गवर्नर था, तो जनरल डायर ने भी भीड़ को तहस नहस करने के लिए, विचलित करने के लिए, भगाने के लिए बहुत सारे गोले दागे मरवा दिए। उस समय भी काफ़ी हत्याएं होती हैं जब ये रौलेट एक्ट का विरोध हो रहा था। गांधी जी जी ने जब सोचा कि पंजाब की स्थिति कुछ ज़्यादा ही खराब है, तो जब 6 अप्रैल 1919 ईस्वी को उन्होंने रौलेट सत्याग्रह चलाया तो इसमें बहुत सारे जो नेता थे उन्होंने इसमें साथ दिया था। साथ साथ में इस रौलेट सत्याग्रह के साथ में जो है आपका home rule league, home rule league, home rule league के जो सदस्य थे उन लोगों ने भी यहाँ पर साथ दिया गांधी जी का। वो लोग भी, इसके जो युवा सदस्य थे वो सभी के सभी इस रौलेट सत्याग्रह में गांधी जी के साथ में हो जाते हैं। और जब गांधी जी 8 अप्रैल 8 अप्रैल 1919 ईस्वी को, गांधी जी जब 8 अप्रैल 1919 ईस्वी को जा रहे थे पंजाब, तो जाते समय पलवल में, पलवल दोस्तों वर्तमान में जो है वो वर्तमान में आपका हरियाणा में पड़ता है, हरियाणा में एक जिला पड़ता है पलवल, तो पलवल में ही गांधी जी को गिरफ्तार कर लिया जाता है और इनको नज़रबंद कर दिया जाता है। इसके साथ साथ दोस्तों गांधी जी को तो यहाँ गिरफ्तार कर ही लिया जाता है, इसके अलावा इसका विरोध करने के विरोध करने की वजह से जो लोकप्रिय नेता थे पंजाब के, लोकप्रिय नेता पंजाब के दो लोकप्रिय नेता डॉक्टर सत्यपाल और एक थे doctor Saifuddin, doctor Saifuddin Kitchlew, doctor Saifuddin Kitchlew, इनको भी क्या किया जाता है कि 10 अप्रैल 1919 ईस्वी को नज़रबंद कर दिया जाता है, नज़रबंद कर दिया जाता है। और कहाँ नज़रबंद किया जाता है दोस्तों, तो एक जगह दोस्तों है, आप लोग खूब जानते होंगे, बहुत ही सुंदर जगह है हिमाचल प्रदेश का, जहाँ पर क्रिकेट का स्टेडियम भी है, वो है आपका धर्मशाला।
इस धर्मशाला नामक जगह पर सैफुद्दीन किचलू और डॉक्टर सत्यपाल को गिरफ्तार करके इस रौलेट एक्ट का विरोध करने की वजह से गिरफ्तार करके हिमाचल प्रदेश के धर्मशाला में 10 अप्रैल 1919 ईस्वी को क्या किया जाता है कि दोस्तों गिरफ्तार करके नज़रबंद कर दिया जाता है। और यहाँ पर तो ये विरोध हो रहा है। इसके अलावा इसके अलावा अगर बात करें, दिल्ली की अगर बात करें तो दिल्ली में दोस्तों एक व्यक्ति रहते हैं जिनका नाम है श्रद्धानंद श्रद्धानंद, स्वामी श्रद्धानंद स्वामी श्रद्धानंद सरस्वती, पूरा नाम स्वामी श्रद्धानंद सरस्वती। आपने नाम सुना सुना होगा दोस्तों स्वामी दयानंद सरस्वती। तो स्वामी दयानंद सरस्वती का जो आर्य समाज था, उस आर्य समाज के मिशन से जुड़े हुए थे स्वामी श्रद्धानंद सरस्वती। और ये एक तरीके से ये स्वतंत्रता सेनानी भी थे, स्वतंत्रता आंदोलन में भी इनका बहुत बड़ा योगदान रहता है। तो ये दिल्ली में किसानों से इन्होंने कहा कि आप लगान देना बंद कर दीजिए, किसानों को कहा कि आप लगान अंग्रेजों को मत दीजिए, हम तो लगान देते हैं और फिर भी हमारे साथ इस तरीके का व्यवहार करते हैं ये लोग। तो यहाँ पर इस तरीके से विरोध जताया गया। गांधी जी के द्वारा विरोध जताने की वजह से इनको गिरफ्तार करके इनको भी गिरफ्तार करके जेल में डाल दिया गया। सैफुद्दीन और डॉक्टर सत्यपाल को 10 अप्रैल 1919 ईस्वी को नज़रबंद कर दिया गया। हिमाचल के धर्मशाला में इनको कैद कर दिया गया। तो दोस्तों इस तरीके का कानून रौलेट एक्ट बिना शंका के आधार पर अगर उनको अंग्रेजों को ये शंका हो जाए कि आप आंदोलन करने वाले हैं, आप दंगा फसाद करने वाले हैं, तो शंका के आधार पर ही आपको गिरफ्तार कर लिया जाएगा। ना तो आपके घर वालों को से मिलने दिया जाएगा और ना ही आपकी जल्दी से जमानत होगी। इतना खतरनाक कानून अंग्रेजों के द्वारा बनाया गया था। अब दोस्तों इसके आगे की जो कहानी है, इसके आगे की कहानी ये है कि इन्हीं दोनों नेताओं का के गिरफ्तारी का विरोध करने के लिए और इस रौलेट एक्ट का विरोध करने के लिए दोस्तों 13 अप्रैल 13 अप्रैल 1919 ईस्वी को जलियांवाला बाग में एक मीटिंग, एक सभा आयोजित की जाती है और जिसमें इन दोनों के गिरफ्तारी क्यों की गई इसका विरोध किया जाता है और हजारों की संख्या में लोग इकट्ठा होते हैं और फिर आपको पता है कि किस तरीके से यहाँ पर हत्याकांड होता है। तो ये हत्याकांड किस तरीके से हुआ, कैसे हुआ, वो सारी बातें हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे और जानेंगे कि आखिरकार कितना ज़्यादा जनरल डायर के द्वारा अत्याचार किया जाता है हम भारतीयों के ऊपर। तो दोस्तों ये वीडियो यहीं पर समाप्त होता है और अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको हमारा वीडियो आपको प्राप्त होता रहे। और हम इसी यहीं से आपको विदा लेते हैं आपसे। दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद।